हलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके पने यूटूब चैनल अंसिका आलाइज सरू सकता दोस्तों हम इस वीडियो में बताने वाले हैं सीटेड यानि की सिंट्रल टीचर इलिजिबिल्टी टेस्ट जनवरी दोजार चोबीस का आविदन कैसे करें क्या प्रोसेस से पूरी जान करें आपको इस वीडियो में हम देने वाले हैं दोस्तों वीडियो को पूरा द्यान से देखें ताकि आपको पूरी जान करें मिल सकें और फाम बनने में भी कोई आसुविदन आओ अब दोस्तों बात कर लिते हैं कि आप इसका आविदन कहा से कर सकते हैं दोस्तों आप इसका आविदन Seated की आपसीन वेबसाइट से कर सकते हैं दोस्तों आप Google पर सर्च कर सकते हैं Seated इसको Google पर सर्च करने इसके बाद दोस्तों आपको seated की अपसिल लिंक यहां पर मिल जाती है आपको दोस्तों इस पर क्लिक करना होता है तो हम seated की अपसिल वेबसाइट पर आ जाते हैं तो दोस्तों यहां पर जगा जगा आपको मिल जाएगा apply for seated 2024 दोस्तों आपको नीचे आना होता है यहां पर तो दोस्तों आप login कर सकते हैं अगर आप नए candidate है तो दोस्तों आपको new registration पर क्लिक करना होता है तो दोस्तों हम new registration करके आपको बता देते हैं step by step पूरा आपको process बता देते हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अगर आपने हमारे चनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो कर लें ताकि आपको आगे की notification मिलती रहे दोस्तों इसका direct link आपने वीडियो के निचे provide करतेंगे आप उस पर भी क्लिक करके अपना farm भर सकते हैं आप दोस्तों new registration पर क्लिक करते हैं यहां पर दोस्तों आपको कुछ इंट्रक्स दिये हैं आप दोस्तों इसको देख लें यहां पर download information bulletin है आप इसको क्लिक करके download कर स आप advertisements मैं और भवह दोस्तों प्रोषिट यहां पर और प्रोषहिट पर चाये को दोस्तों आपको personal papers only शुड़क होती है पहले तो दोस्तों लिखा हुआ है iowa कर गनीडा कर जो भी नाम है आप उसको यहां पर भृ लो अब दोस्तों यहां पर आपको फादर स्नेम बरने हैं आपके आपका जो फादर स्नेम है आपके पिता का जो भी नाम है आप उसको यहां पर बर सकते हैं इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर मदस्ने बरना होता है जो भी आपकी मदस्त का नाम है आप उसको यहां पर बर लें अब दोस्तों यहां पर आपको डेटा बर्द अन्यों की आपका जो भी डेटा बर्द है आप उसको यहां पर सेलिट कर लें अब यहां पे दोस्तो नीचे आपको जिंडर सिटकरना होता है जो भी जिंडर है मेल याफी मेल आप अपना ऍपर कर लें फिर आप ऐगा ने आपको इटी टाइस टाइ बहना हो एक comunque दोष दिया आ करना होगा दुस्तों आप इसे क्लिक करना होगा पहले लिखाओ है आपको आधार नमबर भनना होगा यहां पर दोस्तों सब लोकल्टी दिया है यहां पर अप्सिनल है यहां पर भरना चाहते हैं तो भर ले यहां पर दोस्तों पोस्ट करना भी भर सकते हैं आप इसको भर सकते हैं आप पर ले फिर यहां पर दोस्तों कंट्री दिया है कंट्री आप इंडिये सिलेट कर ले फिर आपका जो भी है आप उसको यहाँ पर सिलेट करने है आपकी जो भी डिश्टिक है उसको सिलेट करने है पिन कोड क्या है उसको यहाँ पर सिलेट करने है आप दोस्तों इमेल आईडिया आपको यहां पर भर नहीं होती है आपकी जो भी इमेल आईडिया आप उसको यहां पर भर ले फिर आपको दोस्तों इमेल जो आपने भरी है उसको यहां पर कन्फरम करना होगा यानि कि एक बार आपको फिर से वही इमेल आईडी आपर दो रानी होगी दोस्तों यहां पर जो भी टीटेल्स बर रहे हो बस आपको बताने के लिए भर रहे हैं दोस्तों मोबाइल लंबर बर्ना और अपना फिर से यहां होगे अब फिर गोगान फिर दो आपको एकशलिकर अप्स अज़ितर पहरा अगर यहां पर नाम नाम लिख सकते हैं कैपिटल बस्ट года बागि सब इस्तमाल कर सकते हैं ,야 धर स्क्राइद कर सकते हैं , बलाइविक से पासवर्ड बना देए , यहाँ पर चैन तो पिन दिया गया है , आप इस को आप सब्सक्राइब करें , यहाँ पर्टारीक पनेगए , तो यहाँ पर देख लिलिए , अगम कीछा का सब्सक्राइब करना होता है अगर आप इडिट करना चाहते हैं तो इस पी क्लिक करना होगा है अगर सब सही है तो पर नहीं गई है तो आप रिसेट नंबर पर टिपी पर कलिक करना होगा कि आप आप दोस्तों आपका रेश्टेशन हो चुका है आपका रेश्टेशन नमबर आपकी इमेल और मोबाइल लबर पर भेर दिये जाएगा आपको दोस्तों यहाँ पर नीचे दिया है अगर है तो दोस्तों यहां पर लिखा हुआ है यहां पर पर सकते हैं नहीं तो आप नाट इंप्लाई पर प्लिक करके आगे बढ़े दोस्तों अब दोस्तों यहां पर कैच्छा कोड़ भर लें फिर समिट कर दें अब दोस्तों यहां पर लिखा हुओ है apply far यानि कि आप किसके प्लाइ करना चाते हैं? आप दोस्तों अब जिन आपी करना चाते हैं, जो भी आप लेंगवें पर Jan देना चाहतें, एन दोस्तों आप पहले इसका शहर्न कर लेन दोस्तों जोब्री लेंगुज आप चूच करना चाहते हैं इसको आप चूच कर लें आप यहाँ पे आती है मिनिमम qualification पार classes वन तो फाइव तो दोस्तों यहाँ पर आपको देख लें रहा होगा कि आपकी पास कोण सी qualification है यहां पर दोस्तों आप notification देख सकते हैं कि आपके पास क्या degree होनी चाहिए 1-5 के लिए और दोस्तों क्या होनी चाहिए 6-8 के लिए eligibility तो दोस्तों आप इसको देख सकते हैं यहां भी दोस्तों आपको मिल जाता है पहले तो लिखा हुआ है कि senior secondary are equivalent with at least 50% marks and past are appearing in final year of two year आपके पास senior secondary दी गई है और उसके बाद आपके पास डिपलोमा होना चाहिए पास या पी यह की तो दोस्तों अगर आपने ऐसा किया है तो दोस्तों इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं फिर दोस्तों यहाँ पर लिखा है सीनियर सेकेंटरी और इक्वलेंट लिए लिखा हुआ है कि इसके बाद विद एटलिस्ट 45 परसेंट मार्क पास्ट आर अपीरिंग फाइनल यह आप टू यह डिपलोमेंट एलिमेंटरी एजुकेशन तो दोस्तों अगर आपने ऐसा किया तो दोस्तों आप इसको चूच कर सक सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ सीनियर सेकेंटरी और इट्स एक्वलेंट विद एटलिस्ट 50 परसेंट मार्क पास्ट आर अपेरिंग फाइनल यह आप फोर यह बैसलर्स आप एलिमेंटरी एजुकेशन बी एलेट तो अगर आप बी एलेट किया है तो आप स इस पेशल एजुकेशन तो दोस्तों आप अपने हिसाब इसको देख लिए आगर आप जिसके इलिजीबर लाइंट जो आपने किया है आप उसको यहाँ पर चूच कर सकते हैं आप दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है ग्रिजुजिशन विद पास्ट आर अपेरिंग इन अप लिए बैसला आप एजूकेशन विए को लिए दिया है विज एक वाइल फार्दर क्ॉलिफिकेशन अप बैसले आप इसको चूच कर सकते हैं अब्डूस्तों आगे दिया है कि पोच्ट ग्रिजुएसं मिद मिनिमम फीप्टी-फाइव परसेंट माल तो दोस्तों अग कीली में से आपके पास दो अपसन हटा दिए गए यानि यहां पर चार एक होना चाहिए तब यह आप इसके लिए अपने कर पाएगे पर दोस्तों यहां पर दिया हुआ है कि पहले तो दिया है ग्रेजुशन पास्ट और पेरिंग इन फाइनल यह आप टू यह टिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन तो दोस्तों यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन देख लें आपके पास जो भी है आप उसको यहाँ पे सिलेट कर लें और अपके पास दिप्लोमा है यानि कि घृडियर की डिप्लोमा है तो आप पहले कर सकते हैं अब दोस्तों यहाँ पर नीचे दिया हुआ है कि एस परिंग अब इसको चूछ कर सकते हैं पिर दोस्तों यहां पर लिखाओ है graduation with at least 45% mark and past are appearing in final year bachelor degree in education तो दोस्तों अगर आपके पास 40% mark 45% mark है graduation में और B8 है तो दोस्तों आप इसको चूच कर सकते हैं इसे पकार दोस्तों यहां पर लिखाओ कि senior secondary है उसके बाद आपके पास senior secondary में 50% mark और आपके पास 4 year का bachelor in elementary education दोस्तों आप इसको select कर सकते हैं फिर दोस्तों इसी परकार आपके पास जो भी है आप उसको आपे select कर लें अब दोस्तों आपको यहां पर subject आपफार second paper से second paper के लिए आप सब्जक्ट यहां पर दिया हुआ है आप जो चूच करना चाहते हैं आप उसको यहां पर चूच क दोस्तो यहां पे लिखा हुआ ऐग्जाम्, आपने दिप्लोमा किया है कि डिग्री लिया है तो दोस्तो आपने जो भी किया है आप। उसको यहां पर चूच कर सकते हैं अब आगे दोस्तों आपको एक्जाम से Meine मिल जाती है चूज़ करने के लिए रही है दोस्तों आपको तो आपको यहां करना होता है फिर उसके बाद आपको यहां पर एग्जाब सर्थी चूज़ कर नहीं होती है और जो भी चूच करना चाहते concealer आप अप अपने सहाब से इसको चलेट करने अब दोस्तों agora पर बढ़ें इसके बाद आप से करके आगे बढ़ें अब दोरतों यहां पे आपको एज्फी की डिटेंस दिओनुन की है तो आपको आप पे लिज के होगा आपको इसका यहां पर निकाई दिफीर पड़ना ई है कर लेते हैं यहां पर पासिंग यह दिया है यानि कि अगर आप अपेरिंग पर सिलिट करते हैं तो दोस्तों आपको यहां पर अपेरिंग में दोस्तों यहां पर 2023-24 दिया है यानि कि अगर आप 2023 में पास होते हैं तो 2023 चूज करें 24 में पास होते हैं तो 24 चूज करें यहां प था सब्सक्राइब। है किसी प्रकार से इसका आप या फिद्बूरन सकते हैं। फिर यहां पर आपको 또। युकर्ड को सेक्रियर्टी पिन बर के आगे पढ़ना होता है। अगर आप आप स्किश्डी पास तो प्हु due कर ले पिर दोस्तों अब आपको फासेंग ईयर सिलेट करना होता है जो भी औहिस तिर आप इसको सेलेट कर ले पिर यहा Pir सर्कार्स का निस ऐब है यह अधि आ पर सकते दोस्तों धोर परश्चे मार्क और आपका इससे को यह सकते हैं इतरा ब सकते हैं इतना बर ले भार कि बढ़ें अब दूस्तों आपको फोटो और सिर्डेटर अपलोड करना हमता है यहां पटो सिरिःटर चार से थीस से विट अपलोड करने चूछ करने तो इसको आप लोड करने इसकी बाद आपको review page मिल जाता है आप एक बार देख ले पूरा तब final submit करें तो दोस्तों details देख लें अगर आप सब सही है तो आप सब पर क्लिक कर लें आप नीचे आपको आना होगा इस पर सब पर क्लिक करना होगा फिर आप final submit आप application करने होगे यह पर लिखा हुआ है कि your email is not verified तो दोस्तों आप इस पर क्लिक करके अपना email ID verified करें दोस्तों आपके email ID पर OTP जाएगा OTP दोस्तों आप डालके यहां पर verify कर लें उसके बाद दोस्तों आपको payment कर सकते हैं दोस्तों फार्म बनने में कोई भी समस्या आती है आप में comment कर सकते हैं अगर आप आपने हमारे मादयान से आपना पर कलिया है तो दोस्तों लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करने ताकि आपको आगे की नोटिफिकरिकेसन मित